डाउट्रेंट पर कीजिए अपने सारे गौर्णमेट एक्जाम्स की त्यारी सीखे नियू टिप्शन ट्रिक्स और सफाया करे अपने सारे मैध्स डाउट्स का डाउट्लोड कीजिए डाउट्रेंट आप भी या फिर वत्साप कीजिए अपने डाउट्स 8-400-400-400 पर Hi friends, यहां प्रस्ट में दे रखा है 3 plus 1 बटे root 3 plus 1 बटे root 3 plus 1 बटे root 3 minus 3 के बराबर है देखें यह हमें समीकरण दिया हुआ, उसको solve करके हमें देखने ही किसकी value किसके बराबर है तो देखें हम पहले समीकरण लिख लेते हैं, तो यह आ जाएगा 3 plus 1 बटे root 3 plus 1 बटे 3 plus root 3 plus 1 बटे root 3 minus 3 ठीक है, तो देखें इसको solve कर लेते हैं, तो यहां से यह क्या आ जाएगा 3 plus 1 बटे root 3 plus 1 बटे 3 plus root 3 और इसको अगर मैं minus से गुना कर दूँँ तो यह क्या जाएगा, minus 1 बटे 3 minus root 3 ठीक है, अब देखें यहां पी इसका LCM ले सकता हूँ इस value का, तो यहां पे अगर मैं देखूं, तो यह कैसा value है a plus b गुने a minus b, तो इसको इसकी value क्या होती है, a square minus b square तो यहां पे इसका use कर लेते हैं, तो यह value क्या जाएगी, 3 plus 1 बटे root 3 और इसका लगुत्तम लिया मैंने, तो यह क्या जाएगा मेरा, हर में देखें क्या जाएगा a square minus b square, a square यहनि 3 का square यहनि की 9, और minus root 3 का square, root 3 का square यहनि की 3 और अंस में क्या जाएगा, 3 minus root 3, और minus 3, और यह plus minus minus हो जाएगे, minus root 3 तो देखें, यहां से value कौन कौन सी value कट जाएगी, plus 3 और minus 3 कट जाएगा, और minus root 3 और minus root 3 जुड़ जाएगे तो यहां से यह value मेरी कितनी आ जाएगी देखिए 3 प्लस 1 बटे रूट 3 प्लस माइनस 2 रूट 3 बटे यह क्या हो जाएगा 3 माइनस 3 9 माइनस 3 यहनि कि यह आ जाएगा 6 और इसको मैं लिख लेता हूँ 3 प्लस 1 बटे रूट 3 माइनस 2 से इसको 6 को कट कर देता हूँ तो यह आ जाएगा रूट 3 बटे 3 तो यहां से बताएगे 3 को मैं रूट 3 गुणे रूट 3 लिख सकता हूँ तो यह आ जाएगा 3 प्लस 1 बटे रूट 3 माइनस रूट 3 बटे रूट 3 गुणे रूट 3 तो एक root 3 से एक root 3 कट गया ठीक है तो ये value मेरी क्या आ जाएगी यहां से 3 प्लस एक बटे root 3 minus एक बटे root 3 तो देखें ये value एक बार प्लस एक बटे root 3 है और एक बटे एक बटे minus एक बटे root 3 माइनस में है तो ये values यहां से कट गई तो मेरा answer आ गया 3 ठीक है तो मेरा इस प्रस्न के लिए answer क्या होगा 3 जो की option number B में दिया हुआ है Thank you